सो गाइस, बहुत बड़ी खुशखबरी है indian football के रिगार्डिंग कि Igor Stimac का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू हो चुका है। दो साल का कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल मिल चुका है हमारे हेड कोच को, जो कि काफ़ी ज़्यादा सक्सेस ला चुके हैं भारतीय football में। और गाइस साथ ही साथ हमारे असिस्टेंट कोच Igor Stimac के अंडर जो कि असिस्टेंट कोच थे Mahesh Gawli, उनको भी मिल रहा है अंडर 23 के हेड कोच होने का मौका यहाँ पे। सो यार एक बहुत अच्छी न्यूज़ है हमारे लिए कि यार ये दोनों ही मैनेजर्स को सपोर्ट दिया जा रहा है। Igor Stimac ने बताया यार कि this is just not about the salaries, या उन्होंने खुद कहा कि भाई यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ सैलरी के टर्म्स पे नेगोशिएशन नहीं हुआ है, it is much more about the development of Indian football as a whole and nation comes first. आज भी इतने बड़े लेवल पे भी उन्होंने सेम चीज़ कही, भाई चाहे जो भी क्लब हो, जैसा भी फैन बेस हो, nothing unites the country, nothing unites the fan base like supporting their national team यार। एंड यहाँ पे ही also iterated the fact कि भाई बहुत अच्छी बात है कि महेश सर को भी यहाँ पे वो वैल्यू दी गई, उनको वो क्रेडिट दिया गया by appointing him the as the manager of the under 23 team. अब बात यहाँ पे सिंपल सी ये है कि फर्दर फॉरवर्ड कैसे मूव करें हम। इंपॉर्टेंट ये है जानना लोगों को कि यार Igor Stimac ये कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं किए हुए थे if he wouldn't have got the guarantee from the AIFF कि उसको अपने टूर्नामेंट्स के लिए adequate amount of camp time मिलेगा। क्या बोला उन्होंने अभी पिछले टूर्नामेंट के बाद कि भाई देखो हमें सिर्फ किसी भी टूर्नामेंट में ऐसे खिला मत दो, don't send us anywhere if you are not sending the right team with the right camp time. ऐसी सिंपल सी बात है यार। बट अभी क्योंकि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है, this kind of gives me a hint कि यार कहीं ना कहीं AIFF, FSDL और जो स्टेक होल्डर्स है, they are working as a unit and they would be allowing Igor Stimac the ample amount of time जो कि वो रिक्वायर करता है for the upcoming tournaments. So यार अभी अपकमिंग जो हमारे मर्देका कप होंगे, सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा वर्ल्ड कप क्वालिफायर होगा, और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारा AFC asian cup होगा जनवरी में, जिसके लिए एक वीक मिली है एंड टू वीक्स मिली है रिस्पेक्टिवली। भाई लोग ये चेंज करना होगा। One week in the world cup qualifiers is not enough, two weeks for the AFC Asian Cup is not enough यार। तो कहीं ना कहीं ऐसा फील आ रहा है कि Igor Stimac ने इनको कन्विंस कर लिया हो। और यार ये अपने indian football के लिए ना कि बहुत सही न्यूज़ है कि यार आप एक सेम मैनेजर के अंडर एक लंबे टाइम तक डेवलप करो। Because guys basically क्या होता है कि आप एक मैनेजर के अंदर football खेल रहे होते हो and then next thing you know is कि there is a discrepancy या फिर there is a problem, there is a misunderstanding, there there are people who are not understanding each other and views लोगों के अलग होते हैं। What happens next is कि मैनेजर को जाना पड़ता है, not because he is not the right guy, right fix for the team, but because other चीज़ें हो रही हैं और ऐसी सारी चीज़ें जो कि आप पर्टिकुलरली एक साथ बैठकर सॉल्व कर सकते हो, उनको इरेडिकेट कर सकते हो। अब जैसे शेड्यूलिंग है यार, फिक्सचर का डिसाइड करना, कैंप का टाइम यार, ये सारी चीज़ों की वजह से अगर हम Igor Stimac को लूज किए होते, I would have been hurt यार, I would have been badly hurt. So सबसे अच्छी बात यह है कि कहीं ना कहीं we all could agree now, सारे stake holders, probably FSDL, AIFF and यहाँ पे सारे लोग एक साथ एकजुट होकर indian football के ग्रोथ में हेल्प करेंगे, और जो कि बहुत नेसेसरी है।
बट सबसे अच्छी बात जो मुझे इस पूरे आउटकम की ये लगी कि महेश सर को फाइनली एक इंडिपेंडेंट कोच बना दिया गया। He was the assistant of Igor Stimac, उनके अंडर वो रह के उस गेम प्ले में वो जो स्टाइल ऑफ प्ले है Igor Stimac भारत की नेशनल टीम पे ला रहे हैं, उसका ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहे हैं। और हमने देखा था कि कई मैचेस में जहाँ पे Igor Stimac बैंड थे, Mahesh Gawli सर को वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली थी टू मैनेज दी टीम और उन्होंने अच्छा काम किया था। तो it is a very good thing कि अब यहाँ पे AIFF ने इनके पोटेंशियल को, इनकी वैल्यू को क्रेडिट दिया है। यहाँ पे ही दे हैव रियलाइज कि भाई Mahesh Gawli sir can actually do better with the under 23 team. अब गाइस यहाँ पे एक चीज़ समझने की कोशिश करना, Igor Stimac अपने स्टाइल के साथ is managing the senior team, उनके अंडर Mahesh Gawli जो कि सीखे हैं, लर्न किए हैं एंड ऑल्सो भाई लीड किए हैं टीम को, he will now manage the under 23 team. तुम लोग को याद होगा I have said this to you, मुझे लगता है कि एक पर्टिकुलर नेशनल टीम के लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट जो कड़ी है वो है उसकी अंडर 23 टीम, बिकॉज यहाँ पे क्या है, अंडर 18 प्लेयर्स आ रहे हैं और अंडर 23 टीम से कुछ प्लेयर्स हैं जो कि नेशनल टीम में जा रहे होंगे। सो ये जो अंडर 23 वाला जो कैटेगरी होती है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है because this is where you understand if you make or break as a football player for the national team particularly. So अगर भाई आपने Igor Stimac के असिस्टेंट महेश सर को अंडर 23 टीम का मैनेजर बना दिया है, तो भाई मुझे ऐसा फील होता है जो जो कनेक्ट होगा between the 23 team and the senior team, it would be very good, very fluid, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी because there would be a proper communication between these two people and there would be a right organisation. And यहाँ पे Mahesh sir would inflict the same style of play जो कि कहीं ना कहीं हम सीनियर टीम को खेलते देखते हैं। सो जो लोग वरी कर रहे थे यार महेश सर वो लॉन्ग बॉल अप्रोच ना दिखा दे, वो वापस से वही वो हिट एंड रन वाला football ना हम खेलें, I don't think so that would happen. हमारे अंडर 23 प्लेयर्स बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर्स हैं, एलिगेंट है, on the ball and off the ball movements में काफ़ी अच्छे हैं यार। सो मुझे ऐसा फील आता है विद द प्लेयर्स जो हमारे अंडर 23 टीम में है Mahesh Gawli के under, and they would be working out very well, इनको वो एक्सपोजर मिलेगा। जस्ट द थिंग इज कि यार राइट अमाउंट ऑफ गेम इनको भी खेलने को मिले, बिकॉज इस बार जो हमारी टीम खेली थी यार सबको पता है भाई क्या हाल हुआ था हमारा एशियन गेम्स में एंड इससे पहले वाले टूर्नामेंट्स में भी we have seen we haven't done very very good यार। बट अभी we all have to come together यार, सेलिब्रेट करना होगा इस फैक्ट को कि यहाँ पे Igor Stimac will be here for next 2 years यार। बट गाइस यहाँ पे एक छोटा सा कैच है, अगर हम FIFA World Cup के 3rd राउंड ऑफ qualifiers में पहुंच जाते हैं तो Igor Stimac will also be given 2 more years of contract renewal, मतलब टोटल मिला के 4 साल और Igor Stimac would be staying as the head coach of Indian football. तो अगले 2 साल तक तो सर्टेन है, वर्ल्ड कप के क्वालिफिकेशन राउंड्स पे डिपेंड करता है, अगर हम क्वालिफाई करें जो कि मेरे ओपिनियन में हम ज़रूर हमें करना चाहिए, तो यार फिर हम 2 साल और Igor Stimac को डेफिनेटली हमारे as the manager of the national team जरूर से देखेंगे। सो आपको क्या लगता है how good of a news this is, क्या आप खुश हो इस न्यूज़ से, क्या नहीं हो? Do you think is something else should have happened? Do let me know in the comment section down below. And भाई हर एक बंदा भाई कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिख के जरूर से आएगा यार। मैं मिलता हूँ आप लोगों को वेरी सुन, तब तक के लिए take care and peace out.